नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 43 इयर्स है और इन्होंने कुछ थोड़े से सवाल पूछे, उनकी जानकारी मैं दे दूं। पहला सवाल है business in my my hand, क्या मेरे हाथ में बिजनेस है, कैन आई डू बिजनेस? और यस, अगर सवाल यस है तो when it will be start and what type of suitable, इन्होंने इसके बारे में पूछा है। और मैं ये जो बिजनेस और जॉब करने वाले व्यक्ति जब पूछते हैं तो उनको एक ही अच्छा उदाहरण देता हूँ, सुंदर पिचाई। वो व्यक्ति जॉब कर रहा है पर अरबों कमा रहा है। हमारे हाथ में हम कितना ग्रोथ करेंगे, चाहे वो जॉब के द्वारा हो, चाहे आप बिजनेस करके कमाओ, पैसा महत्व का है, सफलता महत्व की है। तो आप इस फैक्टर में मत जाइए। आपके जीवन में कब अच्छा समय है वो मैं लाइनों के द्वारा आपको बताऊंगा। अभी तक आपके टैलेंट का यूज़ ही नहीं हुआ है। आने वाले शॉर्ट पीरियड में ही, मैं ज़्यादा समय भी नहीं लूँगा, एक दो सालों के अंदर ही आपके जीवन में प्रोग्रेस होते दिखेगी। Palmistry है तो एक्यूरेसी में थोड़ा सा एक आध साल का फ़र्क आता है। मुझे तो ऐसा लगता है नेक्स्ट ईयर से ही आपका जीवन अति उत्तम होने वाला है, पर फिर भी मैं एक साल एक एक्स्ट्रा लेकर चल रहा हूँ। तो आप चिंता मत करिए, आपने अभी तक जो आपके पास एबिलिटी है उसका यूज़ मिला ही नहीं है आपको। अब आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्ट होता हुआ दिखेगा सफलता। तो आप चाहे जॉब करो तो भी बहुत हाई लेवल का पैसा मिलेगा और खुद का बिजनेस करोगे तो भी अच्छा पैसा मिलेगा। तो आप उस पर फोकस रखिए। और दूसरा पूछा नेशनल और international level, yes international level का हाथ आपका है, विदेश से ऑलवेज संबंध रहेगा। ट्रायंगल भी आपके चंद्र पर्वत पर और एक स्क्वायर साइन भी सनमाउंट पर है, तो इंटरनेशनल लेवल का ऑलवेज रहेगा। अब कौन से प्रोडक्ट का करोगे उसकी जानकारी मैं नहीं दे पाऊंगा, इतनी नॉलेज नहीं है मेरे पास। When I will return back to India permanently, आपका विदेश से संबंध रहेगा ही। आप इंडिया अभी आ गए तो भी विदेश से संबंध रहने वाला है आपका, इस तरह का आपका हाथ है। हो सकता है आप आने की तैयारी में ही हो।
और दूसरा सवाल है, मैं मुझे कब मौका मिलेगा परिवार के साथ रहने का? मैं आपको एक उपाय दे दूंगा, आपके जैसे जो पीड़ित होते हैं, जो फैमिली से दूर रहने वाले, उनको उपाय दी है और सब पर वो लागू हुआ है, तो मैं आपको भी वो उपाय दे दूंगा, तो आप वो यूज़ कर लेना, तो चांसेस आपके काफ़ी ब्राइट हो जाएंगे। सेकंड सवाल है, दूसरी कंट्री में मूव करना, ये अभी भी विदेश में ही है। एज 53-55 तक आपके जीवन में कई बार बदलाव आएगा, आपकी जीवन रेखा बार बार चेंज होकर निकल रही है। तो ऐसे लोगों को या तो घर बदलता है, या देश बदलता है, या शहर बदलता है, तो बदलाव आते रहेंगे अप टू एज 53-55 तक। Share market is suitable for me. 49 के बाद आप शेयर मार्केट में दिमाग लगाना, अभी मत लगाना, क्योंकि बीच बीच में कट भी है, उसके बारे में भी मैं जानकारी दूंगा, और थोड़ी सी राहु रेखाएं भी है। बाकी माध्यमों से आप पैसा कमाइए। In this my last birth मोक्ष मिलेगा। ये जनरली मैंने ये चैनल चालू करने के बाद एक नोट किया है, जो जुपिटर की उंगली और शनि की उंगली के बीच में कभी फिश साइन बनती है, एक सुंदर सी, ऐसे लोगों को मोक्ष प्राप्ति का बहुत ज़्यादा मोह रहता है। मैं शब्द यूज़ कर रहा हूँ मोह, ये साइन के कारण होता है। अब मैं आपको रियलिटी पर लेकर जाता हूँ। हमें कोई संतान प्राप्त हुआ तो हमें खुशी होती है, हमें कोई अच्छी जॉब मिली तो इसी जीवन में खुशी होती है, हमने ज़्यादा पैसा कमाया या घर ले लिया तो भी हमें खुशी होती है। अब मोक्ष एक ऐसी चीज़ है, आपको मिल भी गया तो आपको पता चलने वाला है। मैं केवल आपको खुश करने के लिए बोल दूंगा हाँ मोक्ष प्राप्ति हो जाएगी, ना आप देख पाने वाले हो ना मैं देख पाऊंगा, पर मैं अभी कहूँगा कि 49 में आपको लॉस जाएगा और 43 से ही आपके जीवन में या 44 से बरकत मिलने वाली है, तो आपको वर्तमान में उसका आनंद आएगा, आप जीते जी उसका आनंद लोगे। अब मोक्ष का एक ऐसा सवाल है जो मैं बोलूँगा तो भी झूठ हो सकता है और वो सच भी हो सकता है, और आपको मन राजी करने के लिए बोल दूं, हाँ वो साइनों के कारण इस तरह का लोगों के मन में रहता है। बाकी मरने के बाद व्यक्ति कहाँ जाता है, क्या है, इतना कहाँ हम योगी और भो हम जीवन योगी वाला जीते हैं।
तो इन सारी चीज़ों में कहाँ पर जाने की आवश्यकता है। वर्तमान में जिए और जीवन का आनंद लीजिए। सारा कुछ इसी दुनिया में है। हमारे मर जाने के बाद हमें क्या पता हम कहाँ जा रहे हैं, कोई इसका रिसर्च नहीं कर पाया। मैं कई बार कोशिश करता हूँ कि व्यक्ति की मृत्यु कैसे होती है, पर वो मर गए हुए आदमी का हाथ देखूँ कैसे, उसके हाथ के फोटो लूँ कैसे, क्योंकि आसपास में पच्चीस पचास लोग होते हैं। एक बार तो मैंने आ, ये जो सर्जरी का मास्टरी करते हैं, मास्टर ऑफ सर्जरी, वो व्यक्ति संपर्क में आए, यानी लेडी थी, तो उनको रिक्वेस्ट की कि भाई ये जो अपमृत्यु होते हैं उनके हाथों के फोटो भेजो ना, कहीं देखने तो मिले कि कौन सी लाइन की वजह से इस व्यक्ति की मृत्यु हुई। पर वो भी पॉसिबल नहीं हुआ। फिर मैंने भी सोचा कि इस नेगेटिव सब्जेक्ट में कहाँ जाना। तो ये ऐसी चीज़ है, मोक्ष हमें अगर मिल भी गया तो हमें क्या उसका फ़ायदा मिलने वाला, और नहीं भी मिला तो क्या फ़ायदा मिलने वाला। वर्तमान में जिए, जीवन का आनंद लीजिए। तो ये एक मेरे विचार बताए मैंने, और ये जनरली जो भी मोक्ष का प्रश्न पूछता है उनको मेरे ये विचार रखता हो सकता है आपके विचार अलग हो, क्योंकि आपके हाथ में साइनें है वैसी। अब आपके Palm Analysis पर चलते, सवाल पूछने से ज़्यादा एक्चुअल में ना रियल में एनालिसिस में सब कुछ पता चल जाता है। न भी सवाल पूछो तो भी बहुत आसानी से हमारे, क्योंकि ये वीडियो है, हमारी लाइन के अप डाउन आपको भी दिखेंगे। मैं जहाँ पर बोलूँगा खराब है तो आपको दिखेगा खराब है, जहाँ कहूँगा अच्छा है तो वहाँ आपको भी दिखेगा अच्छा है, क्योंकि सारे फोटो आपके पास भी है। तो आप उसके बाद भी आप उन फोटो को एनालाइज कर सकते हो। इतना आसान माध्यम यूट्यूब ने हमें दिया है, मैं तो इसको आशीर्वाद समझता हूँ। ठीक है, हमें astrology से ज़्यादा इसमें मेहनत लगती है, उसमें बहुत आसान है किसी का भविष्य बताना। आसान यानी विद्या मिल गई उसके बाद आसान है, नॉलेज आने के बाद आसान है, पर बहुत आसान है। और palmistry बहुत हार्ड सब्जेक्ट है, क्योंकि बहुत मेहनत करनी पड़ती है, पर कितनी स्पष्टता होती है उसमें। अब आपको केतु महादशा महा, आपको कहाँ पता चलने वाला है कौन सी दशा चल रही है। यहाँ तो लाइनों से पता चलता है कि ये लाइन इतनी खराब है, ये सही बोल रहे हैं, इसके बाद अच्छी है तो अच्छा होगा। तो ये सारे सब्जेक्ट है। चलिए अभी एनालिसिस पे चलते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो व्यक्ति समय पर जो निर्णय लेना होता वो ले नहीं पाता, और उसके बाद पछतावा होता मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था।
ये पाम स्क्वेरिश भी और रेक्टेंगल भी है, तो सेल्स और मार्केटिंग में भी ऐसे लोग एक्सपर्ट होते हैं और चौड़ाई होती है तो मेहनती भी होते हैं। अंगूठा बैंड हो रहा है तो चुटकी बजाकर मित्र बनते हैं ऐसे लोगों के, चुटकी बजाकर, और अच्छा खासा समय मित्रों में जाता है। ये अगर पत्नी के साथ रहते होते हो तो रोज गाली खाते हैं ऐसे लोग पत्नी से, खुशी यानी नाराजगी से नहीं, यानी मित्रों में इनका ज़्यादा समय जाने के कारण पत्नियां नाराज रहती इनसे, ये इस तरह के अंगूठों वालों से। हाँ, मेरा कहने मतलब वाद विवाद होता है ऐसा नहीं, पर एक कहीं ना कहीं बोलने का एक प्रश्न रहता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति काफ़ी जिद्द होती है और फोकस माइंड रहता है, तो ये भी एक एडवांटेज है। अब मैं इतना भी इसके लिए बोल पा रहा हूँ कि इनके साथ मेरा कम्युनिकेशन काफ़ी बेटर हो चुका है, इसके लिए मैं अच्छी तरह से संवाद कर पा रहा हूँ। सेकेंड फैलेंज नॉर्मल है, मांसल नहीं है, तो कॉम्प्रोमाइज नेचर होता है ऐसे लोगों का। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। सूर्य की उंगली बड़ी है, ये हिम्मती स्वभाव शो करती है। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते हैं ऐसे लोग, और जीवन का आनंद लेते हैं, कैसा भी समय चलता हो। ये उंगली जब आपकी टिल्ट होती है, चाहे लेफ्ट में हो या राइट में, तो पैसा कमाने की ललक भरपूर रहती है ऐसे लोगों को, भरपूर। और ये उंगली पहुंच ही रही है सूर्य उंगली के फर्स्ट फैलेंज तक, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट रहता है। अब ये देखिए आपकी जीवन रेखा है, बार बार इस तरह से ब्रेक दिखा रही, इसमें इतनी स्पष्ट नहीं है, तो ये बदलाव होता है। यहाँ पर देखिए तो कंटिन्यू चलने वाली लाइन है, ये व्यक्ति को बिजनेस माइंडेड बनाती है। अगर ये ट्रायंगल होगा यहाँ पर तो इनोवेटिव भी होते हैं ऐसे लोग, नयापन से काम करते हैं। और ये लाइनें ज़्यादा होती तो व्यक्ति को सुंदरता भी मिलती है, वाणी भी दो चार भाषाओं के जानकार भी होते, बिजनेस सेंस भी पावरफुल होता है, तो ये सारा एडवांटेज। और वाणी एकदम मीठी होती है। और यहाँ पर मुझे स्क्वायर साइनें भी नज़र आ रही है, तो ऐसे लोगों का कहीं पर भी संकट आया तो कोई ना कोई बचाने वाला मिल जाता है। इनका ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है यहाँ पर स्क्वायर साइन का।
अब इनके चलते सन माउंट पर, वहाँ पर कौन कौन सी साइन है वो देखते हैं। पहले तो मुझे यश साइन दिख रही है। ये जब साइन होती है व्यक्ति के जीवन में तो जीवन में यश भरपूर मिलता है, यानी फेम।
सारे पलटी हो।
सेकंड, यहाँ पर देखिए, पहले दूसरी साइनों पर ही जाते हैं। ये स्क्वायर साइन, ये व्यक्ति को इंटरनेशनल लेवल का काम करवाता है, मल्टी सिटी, और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह ये लोग अपने जीवन में रहते हैं। ये ट्रायंगल भी है, ऐसे बहुत सारे ट्रायंगल है, तो ये भी एक एडवांटेज है। मन की सारी इच्छाएं पूरी करवाता है लगभग। अब इनकी साइनें देखिए, सुंदर साइनें हैं। एक तो यहाँ पर है, सेकंड यहाँ पर ये, इसी जगह पर तीन है, और इसकी साइज भी हम देखने की कोशिश करेंगे। और एक, दो, ये हो गई, ये हो गई, दो साइन है यहाँ पर, और एक बीच में भी बन रही है, तो तीन साइनें तो यहाँ ही है। अब ये साइन की साइज देखते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा बड़ी है, पर फिर भी इसका इफेक्ट इनको जीवन में काफ़ी उत्तम मिलने वाला है। ये कम से कम छः सात एम एम की साइन है। अब इनके दूसरे एक साइनों की ओर देखते हैं। एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर भी है। तो इतनी सारी साइनें हैं, तो आने वाला जीवन इनका काफ़ी उत्तम रहने वाला। मैं लाइनों के द्वारा बताऊंगा। और ये जो क्रॉस रहता है, ये जो क्रॉस, ये व्यक्ति को पिता से मतभेद या पिता से दूर रहना या पिता का साया छोटी उम्र में जाना, तीन में से कोई ना कोई एक माइनस पॉइंट मिलता है और बार बार जीवन में बाधाएं आती है या हालात ऐसे पैदा होते हैं कि हमें वापस पीछे आना पड़ता है। तो मैं इसका उपाय इनको दे दूंगा। ये एक माइनस पॉइंट इनके हाथ में है। अब कई लोगों को लगता होगा ये साइन है, पर ये साइन नहीं, ये ऐसे बहुत सारी लाइनों से मिलकर इस तरह से बन रही है। इस तरह से फिश साइन नहीं बनती। कई लोगों को इस तरह का भ्रम होता है।
यहाँ पर ये स्क्वायर साइन है, ये व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद का लाभ देते। दो से तीन चार स्क्वायर है तो ये एडवांटेज है। ये इस तरह की लाइन हो तो ये एक तरह का शुक्र वलय भी है, तो कला प्रेमी होते हैं ऐसे लोग। ये जो लाइन है ये बड़े बड़े लोग संपर्क में आते हैं, इनकी जो कैपेसिटी होती है उससे भी बड़े लोग संपर्क में आते हैं। और इन्होंने जो सवा और कंटिन्यू फेट लाइन है अति उत्तम है, बुढ़ापे तक तो काफ़ी अच्छा धन ये जीवन में जमा कर लेंगे। ये जो साइन है ये देखिए यहाँ पर, ये मोक्ष प्राप्ति की ओर लोगों का प्रश्न जाता है, ये इस तरह की साइन वालों का। और ये ज़्यादातर जितने भी सवाल आए मोक्ष प्राप्ति के मेरे पास, सबके हाथों में ये साइन थी। ये धार्मिक बनाती है और इनकी धार्मा धार्मिकता भी अलग टाइप की होती है। ये किसी को समझा भी नहीं पाते और किसी को समझा भी दिया तो अगले को समझ में भी नहीं आएगा। जुपिटर माउंट छोटा है, ये व्यक्ति को परिवार से दूर रखता है। अब जनरली परिवार से दूर हमारे बुआ, चाचा, मामा, इन इस तरह के लोगों से रखता है। पर कई लोगों के जीवन में मैंने देखा है कि खुद के परिवार से भी इस तरह का जुपिटर माउंट छोटा हो तो दूर रहते हैं। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। यहाँ पर अगर कहीं पर स्क्वायर, हाँ है ये स्क्वायर, ये जब स्क्वायर साइन होती है तो व्यक्ति बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी और छत्तीस साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। बाकी तो कोई साइन दिख नहीं रही है, एक ट्रायंगल जरूर दिख रहा है। तो ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ करवा सकता है, और न भी हो तो भी आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होते हैं। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पाँच लाइन, छः लाइन, सात लाइन, आठ लाइन, इस तरह की लाइनें हो तो व्यक्ति मल्टीपल इनकम के सोर्स क्रिएट करता है। मल्टीपल palmistry, astrology, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। धार्मिकता और सेवा भाव, ये सारा गुण इनमें पाया जाता है। और जुपिटर माउंट मैं खराब तो नहीं कहूँगा, पर केवल छोटा है बस।
अंदरूनी मंगल भी व्यवस्थित है तो शारीरिक ऊर्जा काफ़ी व्यवस्थित रहती है ऐसे लोगों में। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी से मिलेंगे। और कभी आपके ऊपर अगर प्रॉपर्टी का केस या कुछ केस भी हो जाता है तो आपको ऑलवेज सफलता मिलेगी, आप ऑलवेज विन रहोगे ये लाइनों के द्वारा। और मंगल जब अच्छा होता है तो जब किसी से मिलता है एनर्जी के साथ मिलता है व्यक्ति। अब आपका विदेश से क्यों संबंध रहेगा ये देखिए, कितना बढ़िया ट्रायंगल आपके हाथ में है। यहाँ पर है एक, यहाँ पर है। ये व्यक्ति को कवि बनाता है या विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है और काफ़ी बड़े बड़े हैं, तो आपका विदेश से संबंध रहेगा। और बहुत सारी लाइनें देखिए आपकी चंद्र पर्वत पर जा रही है और चंद्र पर्वत भी अति उत्तम है। तो इस तरह का चंद्र पर्वत हो तो व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है, बहुत अच्छे परचेसर होते हैं ये लोग। तो ये सारा एडवांटेज व्यक्ति को मिलता है। शुक्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है, तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारा गुणधर्म इनमें पाया जाता है। गर्मी पसंद नहीं आती और ये गर्मी वाले प्रदेश में ही है। जब आपकी heart line में fork हो तो ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से सामने वाले पर रख पाते हैं और बहुत ज़्यादा भरोसे लायक इंसान होंगे। आप किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आते होंगे। और सीधी heart line है आपकी तो आपको प्यार का प्रदर्शन कभी आता ही नहीं होगा। मन में भरे रखते होंगे पर आप किसी को शो नहीं कर पाते ऐसे लोग। बाकी heart line में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उत्तम heart line है। हाँ, सेवाभावी स्वभाव जरूर होगा, मित्रों को, सगे संबंधियों को पैसा दोगे वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये लाइन है माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये लाइन है व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन भी अति उत्तम है, पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और ये सीधी चलकर अप टू एंड तक जा रही है। हाँ, थोड़ी वेवी जरूर है तो निर्णय लेने में अप्स डाउन होते हैं, एकदम सटीक निर्णय नहीं ले पाते। ये एक माइनस पॉइंट रहता है जब वेवी आपकी माइंड लाइन होती है। और बहुत ज़्यादा वेवी भी नहीं है तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, पर महत्वाकांक्षी होंगे और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करेंगे। और माइंड लाइन काफ़ी उत्तम है। बीच बीच में जब जब आपको माइंड लाइन काटेगी उस समय कोई ना कोई कमर दर्द का प्रॉब्लम आएगा आपको, थोड़ा कमर रह जाना इस तरह का, इससे ज़्यादा कोई ज़्यादा टेंस वाला माइंड लाइन नहीं है। अब आपकी जीवन रेखा पर चले, ये आपकी शादी की लाइन, इस लाइन ने आपके जीवन में सहनाई बजाई। और उसके पहले भी देखिए एक राहु रेखा थी, उसके पहले भी एक कट था, और ये जीवन रेखा इस तरह की थी, यानी नील बटा नील थी। तो यहाँ कहीं ना कहीं संघर्ष शो करता है व्यक्ति का, यानी आप टीनेज से लेकर शादी के दो तीन साल पहले तक आपका जीवन संघर्षपूर्ण तो रहा होगा। अब आपका जो बदलाव है वही पहले मैं बता दूं, यानी फिर आगे बढ़ते हैं। एक लाइन ये चली, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ। ये इतनी बार आपके जीवन में बदलाव आएंगे। ये कौन से आएंगे? अप टू 53, 55 तक। या तो घर बदलोगे, या देश बदलोगे, या शहर बदलोगे। तीन में से कोई ना कोई सारे पॉजिटिव बदलाव होंगे, एक भी नेगेटिव बदलाव नहीं होगा। अब चलते आपकी राहु रेखाओं पर। एक लाइन ने कट किया 30 के आसपास, फिर 32 में एक लाइन ने काटा, ये राहु रेखा है जो जीवन में डिस्टर्ब लेती है। फिर ये 34 के आसपास है, फिर 37, फिर 39, फिर यहाँ पर 45 के बीच में भी छोटी-छोटी राहु रेखा है जो आपको बीच-बीच में डिस्टर्ब करती है। फिर 46 और 47, ये राहु रेखा जब भी आएगी आपको छोटी मोटी तकलीफ है, मोटी राहु रेखाएं नहीं है, छोटी छोटी राहु रेखा है, कोई ना कोई तकलीफें आएगी। उसके बाद 51, 53 और लास्ट बड़ी राहु रेखा 57, यानी आपके हाथ के हिसाब से बड़ी, बाकी साइज छोटी है। हाँ, गल्फ कंट्री में रहोगे तो इतनी छोटी राहु रेखा भी डिस्टर्ब करती है, पर और कोई कंट्री में रहोगे तो ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। और यहाँ से ही देखिए, इस एज के बाद सारे ऑफशूट, मैं ये लाइनों को मिटाता हूँ, इस एज के बाद सारे ऑफशूट ही है, यानी बुढ़ापा आपका कितना उत्तम जाने वाला है। सारे बड़े-बड़े ऑफशूट है आपके हाथ में। और ये एज होगी आपकी उस समय बदलाव की 53 के आसपास, और उसके पहले भी आपको सफलता मिलेगी, पर यहाँ से और अति सफलता मिलेगी आपको। तो आपने जो जीवन जिया है, आपने पैसे फिर भी कमाए होंगे क्योंकि साइने है, पर अब आने वाला समय बहुत ज़्यादा उत्तम है आपके लिए। अब कट पर चलते हैं इनके।
और छोटी छोटी राहु रेखा है तो आपको जीवन भर है, पर इससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा ऐसा नहीं है। ये देखिए एक कट लगा आपको यहाँ पर, ये कोई ना कोई पारिवारिक खर्चा या तो शादी का खर्चा आया होगा 29 के आसपास। फिर एक कट लगा था आपको 38 में, ये आपसे एक करोड़ से ऊपर लेकर गया है ये कट, आपने जो जानकारी दी। एक कट आपको लगेगा इस फेट लाइन पर, ये लगभग होगा 46 के आसपास, इस फेट लाइन पर 48 के आसपास, इस फेट लाइन पर 50 के आसपास और ये फेट लाइन पर 52 के आसपास। यानी एक ही लाइन अलग अलग फेट लाइन पर अलग अलग समय पर काट रही है, यानी ये आर्थिक नुकसान देगी जैसे इसने दिया, पर उस समय कमाई आपके पास बहुत ज़्यादा होगी। ये एक कट आ रहा है, ये इस फेट लाइन पर 54 में देगा, इस फेट लाइन पर 52 में मिलेगा आपको कट, इस फेट लाइन पर 51 में और यहाँ पर 49, और उसके पहले भी कोई छोटी फेट लाइन है उस पर भी कट है। तो ये एक ही लाइन आपको अलग-अलग इनकम के सोर्सों पर आपको कट मिलेगा, पर फिर भी इनकम आपकी बहुत ज़्यादा रहेगी तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और बुढ़ापे में तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, अति उत्तम लाइन है। अब मैं लाइनों को दिखाने के पहले एक बेसिक फोटोग्राफ दिखा देता हूँ, उससे भी इनको जजमेंट आ जाएगा। अब ये फोटोग्राफ, इसमें यहाँ तक आपको कोई दमदार फेट लाइन दिखती नहीं होगी, कोई दिख रही है, फिर भी ये पैसा लाखों में कमा रहे। और उसके बाद देखिए हर जगह लाइनें स्पष्टता से दिख रही है, यानी आपको ज़्यादा palmistry देखने ना आए तो भी आप नॉर्मल फोटो ले लोगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि कब से जीवन उत्तम है। ये हो गई बेसिक। अब इनकी लाइनों को हम ऑपरेशन करते हैं। ये देखिए लाइनें मजबूत है ही नहीं कहीं पर भी। अब यहाँ पर ये वर्तमान समय देखिए, ये कट जाने के बाद ये यहाँ तक ये लाइन चल रही है, पर दम ही नहीं है इस लाइन में, यानी बैंक बैलेंस बचता ही नहीं होगा। एस खर्चालू लाइन, और ये चालू हुई होगी ज़्यादातर एज 40 के आसपास से। फिर एक और इनकम का सोर्स क्रिएट होगा, 2-3 साल अच्छा चलेगा, फिर ये लाइन पर वापस एक्सपेंस आएगा। पर ये केवल एक लाइन नहीं है, और ये एक्सपेंस आएगा आपको इस लाइन पर 45 से लेकर 47 तक। पर यहाँ पर थ्रेड है, यानी इनकम चालू रहेगी, खाली ये लाइन एक्सपेंस ज़्यादा कराएगी। ये एक लाइन आपको कोई ना कोई ग्रोथ देगी और ये भी ये इस एज से अच्छी हो रही है, लगभग 43 44 से ये उत्तम बन रही है। और ये जो लाइन है ये आपको ज़्यादा ग्रोथ देगी, ये 44 या 45 से। तो इतना उत्तम आपका। उसके पहले देख लीजिए आपके कोई फेट लाइन में दम दिख रहा है क्या आपके? कुछ है ही नहीं। अब आपके दूसरे फोटोग्राफ पर चलते हैं। यहाँ पर भी देखिए, ये इतने पार्ट में, ये 29 से लेकर इस पार्ट तक कोई ज़्यादा हलन चलन नहीं है। और ये जैसे ही फेट लाइन चालू होगी ये ज़्यादा ग्रोथ देने वाली लाइन है और ये लगभग 44 या 45 से शुरू हो रही है। और ये जो पैसिव इनकम है ये भी आपको ग्रोथ देगी आगे चलकर। और ये बहुत सारी जगह से अलग-अलग माध्यमों से आपके पास पैसे पैसे अलग-अलग माध्यमों से पैसे आते रहेंगे। और ये बुढ़ापे में हमने यहाँ तक तो सब कुछ व्यवस्थित देख लिया, पर आफ्टर 56 भी कोई लाइन में कोई खराबी है ही नहीं। और कितनी लाइनें देखिए, बहुत सारी लाइन है, पूरा एक गिटार के वायर होते वैसे कंडीशन है। तो बहुत ज़्यादा जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी काफ़ी ग्रोथ होगी। हाँ, आपको बीच बीच में झटके भी लगते रहेंगे। हमने यहाँ तक के तो आपको प्लस माइनस बता दिए, पर यहाँ पर भी देखिए ये कट लगते हैं, तो ये भी आर्थिक नुकसान देते हैं। पर इतनी इनकम के सामने कोई एक आध बिजनेस में अगर कोई नुकसान जाएगा तो कहीं ना कहीं से इनकम के सोर्स बहुत हैवी चालू रहेंगे आपके जीवन में। तो कोई घबराने वाली सब्जेक्ट इस हाथ पे नहीं है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।